हमारे देश भारत में एक कहावत बहुत ही ज़्यादा प्रचलित है कि जब घर में पड़ा हो सोना तो फिर काहे का रोना। मतलब अगर घर में काफ़ी सोना रखा हो तो घबराने की ज़रूरत नहीं।
बेटा बुद्धू राम जब घर में पड़ा है सोना तब का है कोरोना।
लेकिन मोदी सरकार इस कहावत को जल्दी पलटने वाली है। जी हाँ, आप देख रहे हो Golden Bizz और मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक खास और काम की बड़ी खबर। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक प्यारा सा छोटा सा निवेदन है कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिए। वही हम यहाँ पर रोजाना काम की और बड़ी खबरें देते रहते हैं जो हर एक आम आदमी से जुड़ी हुई है। चलिए तो बात करें खबर के बारे में, तो यहाँ पर खबर है कि अब घर में रखा ज्यादा सोना तो देना पड़ सकता है टैक्स और जुर्माना। जी हाँ, मोदी सरकार एक ऐसी स्कीम लाने वाली है जिसके तहत तय मात्रा से ज्यादा सोना घर में नहीं रख सकेंगे। वह वित्त मंत्रालय के सूत्रों के मुताबिक इस स्कीम का मसौदा तैयार कर लिया गया है। वित्त मंत्रालय ने अपना प्रस्ताव कैबिनेट के पास भेजा है और इसे जल्दी कैबिनेट से मंजूरी भी मिल जाएगी। यानी कि दोस्तों, ऐसा माना जा रहा है कि भारत में काले धन को सोने के रूप में घर में जमा करके रखा जाता है। ऐसे में काले धन से सोना खरीदने वालों के खिलाफ कार्रवाई के लिए मोदी सरकार इनकम टैक्स की एमिनेशन स्कीम की तरह ही सोने के लिए एमिनेशन स्कीम लाने जा रही है। वह अगर इस स्कीम की बात करें तो सरकार को घर में रखे सोने की कीमत की जानकारी देनी होगी। सोने की कीमत तय करने के लिए वैल्यूएशन सेंटर से सर्टिफिकेट लेना होगा। बगैर रसीद वाले सोने पर टैक्स देना होगा। स्कीम की एक खास समय सीमा भी होगी और इस समय सीमा के बाद तय मात्रा से ज्यादा सोना पाए जाने पर जुर्माना लगाया जा सकता है। घर के अलावा मंदिर और ट्रस्ट के पास पड़े गोल्ड का निवेश के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। चलिए तो इसी बात पे आप सबकी क्या राय है नीचे कमेंट करके जरूर बताएं और अगर वीडियो पसंद आई हो तो नीचे दिए गए लाइक के बटन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, है ना। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।